नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों आज हम बात करेंगे 67 Bpsc के बारे में। आपको पता ही होगा कि 67 Bpsc re-EXAM का जो एग्जाम डेट है, संभावित एग्जाम डेट आपका जो है अगस्त में होने वाला है। तो कहीं ना कहीं आप सब लोग के दिमाग में ये चल रहा होगा कि किस तरीके से हम इसका तैयारी कर सकते हैं और कौन-कौन सा बुक को हम फॉलो करके अपना स्कोर जो है 120 प्लस ला सकते हैं। क्योंकि आपको Bpsc में 120 प्लस अगर आप टारगेट लेके चलते हैं तो कहीं ना कहीं आप सभी लोग का एक बेहतर स्कोर और सेफ स्कोर होता है। तो आज हम सभी लोग बात करेंगे कि किस तरीके से आप इसका तैयारी करेंगे और क्या जो आपका अगस्त में एग्जाम होने का चांस है तो क्या ये एग्जाम होगा कि नहीं होगा। वैसे देखा है तो आपका एग्जाम एक लिस्ट का थ्रू आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि लिस्ट लगा हुआ है, ऑफिशियल आया हुआ है, तो कहीं ना कहीं आपका री एग्जाम जो है अगस्त में होने का पूरा चांस बन जाता है। तो आपके पास ज़्यादा समय नहीं बचा है। आप देखेंगे जून, जून मान के चलिए आप 20 दिन इधर खत्म हो गया, 10 दिन इधर बचा है, फिर जुलाई अगस्त, तो कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे तो 40 से 50 दिन ही आपके पास बचा हुआ है। तो रणनीति थोड़ा सा बेहतर होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे री एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएँ, क्योंकि री एग्जाम का जो क्वेश्चन का पैटर्न होगा और जो लेवल होगा बहुत ही अच्छा खासा होगा। यानी अच्छा खासा का मतलब क्या है कि एक लेवल का होगा, टफ भी क्वेश्चन यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि री एग्जाम जो होने वाला है, जो इसका अभी पहला जो अभी पेपर रद्द हो गया है, उससे कहीं ना कहीं बहुत ही बेहतर तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन सेट किया जाएगा। तो आप सभी लोगों से मैं बोलूँगा कि आप सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के देख लीजिए। उठाने का मतलब क्या है कि जो री एग्जाम हुआ है उसके बाद जो आपने अभी एग्जाम दिया है उसको एक बार अच्छे से एनालिसिस कीजिए, कौन कौन से टॉपिक से आपका क्वेश्चन आया हुआ है उसको हम कवर करेंगे। उसके बाद आपके पास घटना चक्र होगा तो घटना चक्र को पढ़िए, क्योंकि घटना चक्र से अच्छा खासा क्वेश्चन आपका आता है और आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होता है। तो घटना चक्र का बहुत सारा आपका है, जैसे आपका हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया और जियोग्राफी हो गया, इस तरीके से बहुत सारा आपका घटना चक्र का आपका बुक हो जाता है। घटना चक्र को पढ़िए और प्रीवियस ईयर को पूरा आपको अच्छे से लगा जाना है, दोबारा रिवीजन करना है और फिर से अच्छे से तैयारी करना है। क्योंकि अब देखिए एग्जाम डेट आ गया तो बहुत लोग अब सीरियस हो जाएंगे, नहीं तो बहुत लोग ऐसा देखा जाए तो एग्जाम तो होना है ही, आज हो चाहे आपका 2 महीने बाद हो, लेकिन होना तो है ही। इसलिए मैं आप सभी लोगों से बोलता हूँ कि आप कभी भी एग्जाम डेट मत वेट किया कीजिए। आपको अगर आपने फॉर्म भरा है तो आज नहीं तो कल एग्जाम तो होगा ही, तो उसके हिसाब से आपको तैयारी जो है बहुत बेहतर तरीके से करना होगा। क्योंकि बहुत लोगों का देखा है तो एग्जाम अच्छा गया था, जो पेपर अभी रद्द हो गया है लीक होने की वजह से, और बहुत लोगों का पेपर अच्छा नहीं गया था, तो वो दोनों लोग तैयारी फिर से करेंगे और कहीं ना कहीं बहुत ही बेहतर तरीके से कोशिश करेंगे कि हमारा स्कोर जो है इस बार अच्छा से अच्छा है, क्योंकि पेपर भी आपका टफ आने का पूरा चांस बन जाता है, तो आपको तैयारी जो है और बेहतर तरीके से करना पड़ेगा। तो प्रीवियस ईयर आपका जो एक, एक मान के चलिए घटना चक्र का भी आता है आपका, उसके बाद आपका EDU TERIA का भी प्रीवियस ईयर पूरा आपका जितना Bpsc का हुआ है वो भी आपका यहाँ पे क्वेश्चन सिलेक्शन होता है। अभी मेरे पास है, मैं आपको ये देखिए आपका ये Bpsc का आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे पूरा आपका प्रीवियस ईयर इसमें दिया हुआ है। घटना चक्र का भी आता है, बहुत सारा आपका किताब है मार्केट में, आप कोई भी लेके पढ़ाई कर सकते हैं, लेकिन करना आप शुरू कर दीजिए क्योंकि अब आपके पास समय नहीं बचा है। जितना आप रिविजन करेंगे, रिविजन में पूरा ध्यान दिया कीजिए, क्योंकि जब आप सेट लगाते हैं तो बहुत लोग करते क्या है ना कि सेट लगाने के बाद देखते हैं कि मेरा स्कोर कितना आया 150 में से, चाहे उनका 80 आया 100 आया, तो वो क्या करते हैं कि हाँ ये इतना कौन कौन सा मेरा प्रश्न गलत हुआ उसको हटा देते हैं, उसके बाद अपना फिर छोड़ देते हैं, फिर अगले दिन वही फिर सेट दूसरा लगाते हैं। ऐसा मत कीजिए। आपका अगर मान के चलिए 150 में से 80 प्रश्न सही हो रहा है तो जो आपका प्रश्न गलत हुआ है या फिर आपको ये देखना है कि कहाँ मुझे 50-50 लग रहा था, कौन सा प्रश्न ऐसा था जो कि मुझको एकदम नहीं आ रहा था, उस तरीके से आपको अच्छे से ध्यान देना है। और डेफिनेटली अगर आप एक से दो डेढ़ महीना या फिर दस से पंद्रह बीस दिन अगर इस तरीके से करेंगे तो आपका जो लेवल है क्वेश्चन का और जो आपका तैयारी है धीरे धीरे बेहतर हो जाए हो जाएगा, ठीक है। तो आप सब लोग इतना कीजिए अभी फिलहाल में, उसके बाद मैं आप सब लोग का टेस्ट शीट प्रोवाइड कराऊंगा और बेहतर से बेहतर नोट्स भी मैं आपको दूंगा ताकि आप सभी लोग का Bpsc में री एग्जाम में अच्छा से अच्छा स्कोर आपका हो पाए। मिलते हैं एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।